Hello everyone, मैं विनोत सर, आपका एक बर फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ तो noun के part 1 वीडियो में मैंने आपको noun और noun के 5 types के बारे में बताया और आज का जो हमारा वीडियो है, ये वीडियो noun का part 2 वीडियो है जिसमें मैं आपको noun के number के बारे में बताऊँगा तो noun का जो पहला number होता है, उसे हम क्या करते है, singular number और दूसरा जो number होता है, उसे हम करते है, plural number ठीक है, तो singular number को हम हिंदी में क्या करते है, एक वचन और plural number को हम हिंदी में क्या करते है, बहुवचन ठीक है, अब चलिए हम इसके concept को जानते हैं कि singular हम किसी nown को हम singular form में कब कहेंगे किसी noun को हम plural Form में कब कहेंगे तो बहुत ही सिंपल है जैसा कि आप देख सकते हो singular word जो है ini single से बना है single का मतलब मुझे बताओ single का मतलब कितना हुआ single का मतलब वो एक यानि एक देखो तो अगर कोई noun किसी एक वेक्तिया वस्तू के बारे में बताए किसी एक वेक्तिया वस्तू के बारे में रेफर करें तो हम समझ जाएंगे कि वह सिंगुलर है जैसे हम यहाँ पर कह सकते सिंपल सा मतलब है singular का मतलब क्या संख्या में एक singular का मतलब क्या single मतलब संख्या में एक वहीं अगर देखा जाए तो अगर कोई भी नवन एक से ज़्यादा यानि one plus वेक्तिय वश्च्टू के बारे में बताए तो उसे ही हम क्या करते हैं उसे ही हम करते हैं plural बात समस्य में आ रही है कि हम plural किसे करते हैं तो देखो plural का मतलब क्या हुआ one plus यानि गिंती में आप देख लो गिंती में one two three four five six seven eight nine ten hundred thousand करोर लाक्स ठीक है जितना भी नंबर हो cable first number को छोड़के यानि single को छोड़के एक को छोड़कर के बाकी सब क्या कहलाता है बाकी सब plural कहलाता है यानि one के बाद अगर extra आ जाए तो उसे ही हम क्या करते है उसे हम plural करते है तो जैसे देखो example से भाम समझते है जैसे अगर हम यहाँ पर लिखते है जैसे हम यहाँ पर लिखते है car ठीक है तो cars का मतलब क्या हो गया, एक से जादा, ठीक है, car और ये हो गया, carे, मतलब एक से जादा, देखो यहाँ पर एक example हम और लेते हैं, जैसे हमने यहाँ पर लिखा boy, चलो boy का मतलब क्या हुआ, लड़का, ठीक है, कितना लड़का, एक लड़का, लेकिन अगर हम यहाँ लिखते हैं boys, तो boys का मतलब क्या हो गया, boys का मतलब हो गया, लड़के, बात समस्य में आ रहे हैं, boys का मतलब लड़के, तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, कि लड़का का मतलब एक लड़का, लेकिन boys लड़कें का मतलब एक से ज़्यादा, तो यहाँ पर हमारा क्या है, car singular है, और cars क्या plural है, वहीं देखा जाए, तो boy क्या है, singular है, और boys क्या है, प्लूरल है, चलो एक example यहाँ पर लिखा, bus, ठीक है, तो bus का plural क्या हो जाएगा, buses, तो cool मिलाकर हम क्या देख रहे हैं, कि हम noun, noun को हम singular form make up करते हैं, और noun को हम plural form make up करते हैं, जब गिंती से पता चले संख्या में एक है, तो singular, जब गिंती से पता चले संख्या में एक से जादा है, यानि one plus है, तो plural, और एक चीज़ आप आँ यहाँ पर ध्यान देना, कि जब हम किसी noun को, हम singular से plural बना रहे हैं, तो उसमें आपको क्या देखने को मिल रहे हैं, आपको क्या देखने को मिल रहा है, एस मिल रहा है, ठीक है, और नहीं तो क्या मिल रहा है, एस मिल रहा है, तो एक चीज़ आप हम हम यहां पर लिख देते हैं, देखो, plural noun का पैचान क्या होता है, जनरली हमें अंत में क्या देखने को मिलता है, s या is, तो बात आपको समझ में आ रहे हैं, कि हम singular noun किसे करते हैं, plural noun किसे करते हैं, यानि कि जब कोई noun किसी एक वेक्तिया वस्तू के बारे में बताए, तो singular, और किसी एक से ज़्यादा, one plus वेक्तिया वस्तू के बारे में बताए, तो उसे हम क्या करते हैं, plural, तो अब मैं आपको बताऊंगा, कि जब हम किसी noun को singular form से plural form में convert करते हैं, तो हमें s कब लगाना है, और es कब लगाना है, तो देखो, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको regular nouns के बा बड़ा confusion हमारे साथ यह है, कि plural बनाते समय हमें s का प्रयोग करना है, और es का प्रयोग करना है, तो देखो, यहाँ पर इसके लिए मैं कुछ rules के बारे में बताऊंगा, इससे भी questions आते हैं, ठीक है, तो देखो, हमारा rules में जो पहला rule है, पहला rule यही है, कि अगर किसी noun के ज दिखाए दे, क्या दिखाए दे, तब वह ऐसे स्थिती में आपको क्या करना है, वैसे स्थिती में जब आप उसका plural बनाओगे, तो आपको केबल s लगाना है, क्या लगाना है, केबल s लगाना है, जैसे example के लिए देखो, यहाँ पर हमने क्या लिखा cat, तो cat जो हमारा noun है, यहां last में आपको क्या दिखा दिया तो ट क्या है consonant है तो जब हम इसका plural बनाएंगे तो हम क्या लिखेंगे हम बताओ क्या यहां पर ES लगाएंगे या फिर S लगाएंगे तो बिल्कुल हम यहां पर S लगाएंगे जैसे एक example और हमने लिया यहां पर यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर हम क्या करेंगे केबल एस लगाएंगे जब इसका plural बनाएंगे हम तो क्या करेंगे केबल हम यहां पर एस लगाएंगे तो डॉक्स अब जैसे देखो एक हमने एक्जामपल लिखा हॉर्स तो यहां पर आपको देखो यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर horse के अंत में देखो आपको क्या मिला, e दिखाए दिया, तो जो e दिखाए दिया न, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, cable आपको यहाँ पर s लगा देना है, तो जब हम horses लिखेंगे, तो कैसे लिखेंगे, cable s लगा देंगे, horses, उसी परका जेनरली जब किसी नाउन के अंत में कॉंसनेंट होता है जब उसका लास्ट लेटर जो होता है या फिर लास्ट लेटर ई होता है तो हम क्या करते हैं केबल उसमें क्या करते हैं पूरल बनाने के लिए हम उसमें केबल एस लगाते हैं चलो अब मैं आपको दूसरे रूल के बार कर रहे हैं तो लास्ट लेटर हमारा क्या है लास्ट लेटर में देखो ध्यान देना अगर लास्ट लेटर में हमें एस दिखाए दे आल्रेडी हमारा जो लास्ट लेटर है एस है या फिर डबल एस है या फिर एस है या फिर च या फिर एक्स है या फिर जेड है तो पता है हमे क्या करना तब ऐसे स्थिति में हमें लगाना है क्या लगाना है ऐसे स्थिति में हमें यह लगाना है प्लूरल बनाने के लिए अ कि लिए किया लगाना करना कब जब हमारा लाश्ट लेटर एसस का साउंड ओ डेविज बैस FDA हो ठीक है या पिर जैसे एक्जाम्पल के लिए आप यहां पर देखो जैसे हमने क्या लिखा हमने यहां पर लिखा बस तो बस के लास्ट में क्या है बस के लास्ट में एस है तो जब हम इसका प्लूरल बनाएंगे तो क्या करेंगे यहां पर हम बसे लिखेंगे यह लगाएंगे बात आपको शम हैं दो समझाद हमने और दो मैचे के अंत में को मिल रहा है आपको odo Auchlic जाए है जैसे हमने लिखा box तो क्या हो गया यहां पर वाक्स का क्या जाहाएगा इस लग जाएगा ठीक है जैसे हमने लिखा कई ठीक है जेड्क के तो क्या हो जाएगा तो बात समझ में आ रही है, यानि हमें es कब लगाना, जब लास्ट में क्या रहा है, s रहे, s रहे, ch रहे, x रहे, और z रहे, तो क्या करेंगे हम, उसमें plural बनाने के लिए es लगाएंगे, यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर जब मैं CH बोल रहा हूँ तो यहाँ पर CH कैसा sound दे रहा है यहाँ पर CH चा sound दे रहा है ठीक है तो यहाँ पर आपको समझ मैं है तो देखो CH से related यहाँ पर क्या एक exception है देखो मैं एक exception के बारे में बताता हूँ पहले मुझे इस example को मिटाने दो तो यहाँ पर देखो लास्ट में CH किसका sound दे रहा है चा का दे रहा है तो जब CH चा का sound देगा तभी हम उसमें ES लगाएंगे लेकिन CH के साथ एक condition है ठीक है एक exception क्या है देखो exception क्या है exception यह है कि जब CH का sound चा ना हो करके कः हो जाए जब CH का sound चा ना हो करके कः हो जाए तो उसके last में फिर हम क्या करते है cable S लगाते है plural बनाने के लिए हम क्या करते है S लगाते है जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर example के लिए जैसे हम लिख लेते हैं यहाँ पर ठीक है जैसे हमने लिखा дня यहां पर हमने लिखा ARC ठीक है तो यहा पर यह च किसका साउंड दे रहा का का कदे रहा है को यह क्या हो जाएगा अर्क सुजईगा वात समझ में आ रही है जैसे हमने यहा पर लिखा stomach to stomach में CH किसका साउंड दे रहा का कदे direction t यह क्या हो जाए गबल हम एस लगांगेगे यह पर ठीक है मिफनत यह पर इस लगाएं गया तो यह स्टॉम सो जाए Japanese आ रही आया है जैसे हमने यहाँ पर लिखा मोनार्ख कब ऺतर तो यहाँ पर स्यश्सक्रत क्या है कर है तो यह क्या हो जाएगा, मोनाक्स हो जाएगा तो यह हमारा CS से रिल्लेटेड क्या था कि exception था अब चलो मैं आपको third rule के बारे में बताता हूँ, third rule हमारा क्या है देखो अगर हमारा last में y रहे तो y का क्या condition है तो हम यहाँ पर third rule के बारे में आपको बता रहे हैं थाट रूल हमारा क्या है तो देखो लास्ट लेटर जो हमारा क्या रहे वाई रहे लेकिन उस वाई से पहले कोई कॉंसनेंट हो देखो लास्ट में हमारा क्या रहे वाई रहे लेकिन उस वाई से पहले क्या हो हम यहां पर किसके बारे में बात करें हम यहां पर वाई के बात में बात करें टिक है लास्ट में क्या रहे वाई रहे लेकिन उस वाई से पहले क्या रहे कॉंसनेंट रहे क्या रहे कॉंसनेंट रहे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे इस वाई को इस वाई को क्या करेंगे आई में चेंज करेंगे इस वाई को आई में चेंज करेंगे और तब हमारा क्या होगा तब यहां पर क्या होगा हमारा कि हम इसमें क्या करेंगे यह लगाएंगे वात अब कुशमस में आ रहे हैं तो ऐसा हमें कब करना देखो लास्ट लेटर अगर हमारा वाई हो लेकिन एक बात और समझना के उसवाई की ठीक पहले एक consonant हो, तब हम क्या करेंगे? हम उसका plural बनाते हैं समय सबसे पहले क्या करेंगे? Y को I में change करेंगे, किस में करेंगे? I में change करेंगे, और तब हम उसमें क्या करेंगे? ES लगाएंगे, जैसे example देखो, example से कोई बात हमें ज़्यादा समझ में आता है, तो जैसे हमने यहाँ पर क्या लिखा? CT, तो CT में last में क्या है? Y है, और इसके ठीक पहले T क्या है, consonant है, तो हम क्या करेंगे? CT जब लिखेंगे, तो यहाँ पर Y को किस में change करेंगे? I में करेंगे, और इसमें क्या लगा देंगे? ES लगा देंगे, बात समझ में आ रही है, जैसे हमने यहाँ पर लिखा, जैसे हमने यहाँ पर लिखा, बेबी, तो बेबी में last में क्या है? Y है, तो Y को हम क्या करेंगे? I में change करेंगे सबसे पहले, और क्या कर देंगे? ES लगा देंगे, ठीक है? जैसे हमने यहाँ पर लिखा जैसे हमने यहाँ पर लिखा लेडी तो लेडी का क्या हो जाएगा लेडी बात आपको समझमारी के वाई वाला कंडिशन में हमें कब क्या करना है चलो अब मैं आपको बताता हूँ fourth rule के बारे में देखो मेरा board बहुत छोटा है इसलिए मुझे हर बार लिखने के बाद मिटाना पड़ रहा है मैं समझता हूँ कि सारा concept आपका clear हो इसलिए मुझे सभी नियमों के बारे में बताना पड़ेगा लेकिन मैं गिंचुन के वही example दे रहा हूँ जो paper में आता है वैसे तो example बहुत सार है ठीक है लेकिन हमें उन्ही example को सामिल करना है जिससे question exam में आता है ठीक है confuse करने के लिए तो चलो मैं fourth rule के बारे wire है लेकिन अब क्या है कि इस y से पहले consonant ना होकर की वहवल का sound आ जाए क्या आजए वह वह वैल कर साउंड आ जाए तब वह ऐसे स्थिति में क्या करेंगे वह ऐसे स्थिति में हम y को कीसी में भी change नहीं करेंगे y को as it is रखेंगे और cable उसमें क्या करेंगे एस लगाएंगे ठीक है जैसे example देखो जैसे यहाँ पर हम लिख रहे हैं क्या day तो देखो day का अंत में क्या है day के अंत में y है हां कि ना day के अंत में y है लेकिन इस y से पहले क्या है इस y से पहले एक vowel sound है consonant का sound नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको जब हम plural बनाएंगे तो क्या करेंगे हम यहाँ पर इसको लिखेंगे days cable हमने क्या किया s लगा दिया और यहाँ पर हमें y को change भी नहीं करना पड़ा ठीक है एक example और लिखते हैं जैसे ray तो ray का क्या होज़ेगा है raise बात समझ में है ठीक है चलो अब अगले rule के बारे में मैं आपको बताता हूँ अगला rule हमारा क्या है पांचवे नमबर पे तो पांचवे नमबर पे जो हमारा rule है वो मैं बात करूँगा O के बारे में यहाँ पर मेरा जो चर्चा होगा यह ओ के बारे मुगा अगर लास्ट हम एक नोका साउंड रहिए ठीक है तो और कसांड रहे तो यहां पर जो हमारा बात होगा यहां पर उस उस से पहले 9 क्या ओ क्या होग ऐसा स्थिती में क्या करेंगे तो ऐसे इस तिती यहा करें आ उसमें एस लगाएंगे क्या लगाएंगे एस लगाएंगे जड़ा देखो एक्जांपल से मैं इसको समझाता हूं देखो पांचवा नंबर में हमारा क्या है पांचवा नंबर में हमारा क्या है पांचवा नंबर में है कि अगर लास्ट वाला लेटर क्या रहे और है लेकिन एक और condition पर ध्यान देना की कॉन्स, तब वो ऐसे इसतित्य हम क्या करेंगे, वेसे स्तित्य हम क्या लगाएंगे इस लगाएंगे जैसे एक्जाम्पल देखो एक्जाम्पल हमारा क्या है जैसे हमने लिखा जैसे हमने लिखा हीरो ठीक है हीरो तो देखो यहां पर आपको ओ दिखाई दिया लेकिन इस ओ से पहले क्या है यहां परो के पहले जी क्या कॉंस्विन है तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा मैंगो बात समझ में आ रही है ठीक है तो इसी तरीके से ना लेकिन देखो यहां जो सिक्स नंबर का जो हमारा रूल है उसमें एक एकसिप्शन भी हमने क्या बताया कि अगर लास्ट में आपको O दिखाई दे और अगर उसके पहले consonant हो तो हम इसमें क्या करते हैं येस लगाते हैं जैसा कि अभी भी मैंने आपको कुछ एक्जांपल दिया है मैंगो, मैंगो है ना तो यहाँ पर एक exception क्या है कि आप इन नाउन को ध्यान से देखिए इन नाउन को अब ध्यान से देखिए आपको यहाँ पर अंत में O तो दिखाई दे रहा है देखो सब जगा आपको O दिखाई दे रहा है और इसके पहले क्या consonant भी आपको दिखाई दे रहा है देखो T क्या consonant है T क्या consonant L क्या consonant D क्या consonant है लेकिन यहाँ पर जैसे हम yes लगा रहे थे तो यहाँ पर हम yes नहीं लगाएंगे अगर हम यहाँ पर photo में yes लगा देंगे photos कर देंगे तो यह गलत हो जाएगा अगर हम यहाँ पर auto में भी yes लगा देंगे तो यह गलत हो जाएगा तो आप इस बात को ध्यान से समझे कि देखो इंग्लिस में क्या है कि हर रूल का कुछ न कुछ exception जुरूर होता है तो यहाँ पर साथी साथ मैं आपको exception भी बता देता हूँ क्योंकि यहीं पर confusion create होता है देखो जहाँ पर confusion होना question वहीं से बनता है तो आपका यह confusion दूर हो जायता कि पेपर में question जो आपका था हो बहुत आसानी से solve कर लो इसलिए मैं आपको सारे confusion और सारे exception के बारे में आपको बता रहा हूँ तो यहाँ जो six number का जो हमारा rule है वो rule का क्या है यह exception है यहाँ पर कुछ गिंचुन के हमने क्या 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 कुछ noun सामिल किया देखो वैसे तो हो सकते हैं और भी कुछ noun हो सकते हैं लेकिन हम यहाँ पर वही सामिल कर रहा है जो कि जिससे question ज्यादा बनता है ठीक है इन सब का क्या है कि O के पहले consonant होने के बावजूद भी हम उसमें क्या कर रहे हैं, उसमें हम केवल S लगा रहे हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है, तो चलो, अब मैं आपको अगले rule के बारे में बताता हूँ, हमारा अगला rule में क्या है, देखो, अगला जो सात्वा नमबर क जो हमारा rule है, वो भी O से ही related है, तो इसमें क्या है, देखो, यहाँ पर last में आपको O तो दिखाई देगा, लेकिन इस O के ठीक पहले, consonant ना हो करके कोई वोवल आजाए, क्या आजाए, वोवल आजाए, तब वो ऐसे स्थिति में हम क्या करेंगे, तो क्या फिर हम हमें अभी इस लगाना है, बिल्कुल नहीं, अब हम क्या करेंगे, केबल एस लगाएंगे, तो देखो, यह भी point last O से related है, लेकिन अब क्या है, इसके पहले वोवल है, consonant नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, इसका मैं एक्जामपल देता हूँ, जैसे हमने एक्जामपल में यहाँ पर लिखा, जैसे हमने लिखा, वीडियो, ठीक है, तो यहाँ पर वीडियो में आपको क्या है, O आपको दिखाई दिया, और इसके पहले जो E है, वो बताव मुझे कि वो consonant है, या फिर वोवल है, तो obviously क्या है, यह वोवल है, तो ऐसे स्तिती में हम क्या करेंगे, जब इसका तो क्या करेंगे हम, studios, बात अपको समस में आ रही है, ठीक है, चलो एक example हम और लेते हैं, जैसे हमने यहाँ पर लिखा, ratio, तो ratio का क्या हो जाएगा, ratios, ठीक है, एक और example लेते हैं, जैसे radio, तो radio का क्या हो जाएगा, radius, तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम cable S लगा रहे हैं, चलो अब मैं आपको regular nouns में, मैं अब आपको आखरी rule बताता हूँ, तो इसको मिटा देते हैं, अब चलो बात करते हैं हम, देखो, अगर, देखो, मैं आटवे नमर rule के बारे में बताऊंगा, इसमें क्या खास है, देखो, अगर आपको last में, जो last letter आपका है, जो आपका last letter है, last letter में क्या रहे, देखो, आटवे नमर में क्या बाचाना है, अगर आपको last में F दिखाई दे, क्या दिखाई दे, F दिखाई दे, या फिर F E दिखाई दे, या तो हमारा F दिखाई दे, या फिर F E दिखाई दे, तो सबसे पहले हमें करना क्या, सबसे पहले हम क्या करेंग इसको सब से पहले हम V में change करेंगे, और तब क्या करेंगर उसमें हम? ES लगाएगे, तब हम उसमें क्या करेंगे? ES लगाएगे, बाट आपको समझ में और श्मसे नहूilly में आपको क्या बताना चारा वी में और तब उसमें हमने क्या किया is लगाया चलो कुछ example मैं यहां पर सामिल करताओं तो example देखो क्या है जैसे कि यहां पर हमने लिखा काफ ठीक है तो काफ का मतलब देखो का मतलब क्या होता बच्छडा होता है न तो देखो जब हम इसका plural बनाएंगे तो क्या होगा C-A-L तो यहाँ पर F को किसमे change करना, V में करना तो यह V हो गया और तब उसमें क्या करेंगे ES लगाएंगे, उसी परकार से जैसे अगर हमने यहाँ पर लिखा यहाँ पर हमने लिखा knife तो यहाँ पर आपको F-E मिला, तो F-E को किसमे change करना हमें, F-E को V में हम लोग यहाँ पर change करेंगे, और तब क्या करेंगे ES लगेंगे knife हो गया, ठीक है यहाँ पर हमने लिखा wife, तो wife का क्या हो जाएगा wives हो जाएगा, ठीक है life तो life का क्या हो गया ठीक है, यहाँ पर हमने जैसे लिखा ठीप तो ठीप का क्या हो गया ठीप, बात आपको समझ में आ रही है तो यहाँ पर चलो, एक noun में आपको और सामिल कर देता हो यहाँ पर, ठीक हो, जैसे leaf अगर होगा leaf का मतलब क्या, पत्ता ठीक है, leaf leaf, तो leaf का क्या हो जाएगा le, और यहाँ पर f को किसमें चेंज करना v में, तब क्या कर देंगी, es तो आपको बात समझ में आ रहा है कि जब f वाला condition रहे, तो f या fe को हम क्या करेंगे, पहले v में चेंज करेंगे तब हम उसमें क्या करेंगे, es लगाएगे लेकिन मैंने क्या बता है, कि हर point का क्या exception है, तो यहाँ भी exception है तो चलो, अब मैं exception के बारे में बताता हूँ देखो, सबसे ज़्यादा important होता है exception के बारे में जाना, क्यों question वहीं से ज़्यादा बनता है, तो मैं अब इस point जो हमारा आटवा number point है, उसका भी मैं आपको exception बता देता हूँ मतलब कि, अब यहाँ पर कुछ ऐसे noun में मताओंगा exception में, जिसके अंत में f रहेगा, फिर भी वो जिसके अंत में f भी होगा, यह f e भी होगा, फिर भी हम उसको v में change नहीं करेंगे, और yes नहीं लगेंगे हम directly क्या करेंगे, उसमें yes लगाएंगे जैसे देखो exception में जो हमारा noun है exception में जो हमारा noun है देखो exception में हमारा noun क्या है अब लिख देता हूँ में, exception तो exception में जो हमारा noun है, जैसे कि है क्या belief और क्या है chief और क्या है roof और क्या है प्रूफ, बात आपको समझ में आ रही है, और क्या है, सेफ, ठीक है, तो यहाँ पर आप ध्यान दे रहे हो, ठीक है, यहाँ पर देखना, कि यह जो हमारे नाउन है, जो मैंने भी लिखा, बिलीफ, चीफ, रूफ, प्रूफ, और सेफ, इसके अंत में आपको क्या दिखाए द दिखाए दिया, यहाँ पर क्या, फी दिखाए दिया, तो कायदे से हम लोग क्या कर रहे थे, जो एफ है, और फी है, उसको हम किसमें चेंज कर रहे थे, भी में चेंज कर रहे थे, और तब हम उसमें क्या कर रहे थे, यह लगा रहे थे, लेकिन देखो, मैं यहाँ पर बता Ayachapta क्या हो जाएगा ale perfect काुजधा चीप सोजएगा है ना रूफ गया हो जब रूफ को सोजए गाप रूफ़ क्या हो जाएगा बुभ सो जएगा है थीक है और सेफिकर क्या हो जाएगा सेफिकर तो ये सारे रूल थे जो मैंने Dark आपको बताया कि जब हम regular noun में ठीक है जब हम regular noun को जब हम singular से plural में convert करेंगे तो हमें S कब लगाना है और ES कब लगाना है तो मुझे ये बताना बहुत जरूरी था क्योंकि पेपर में इससे भी question देखने को मिलते और मैं आसा करता हूं कि अब आपको समझ में आ गया है कि हमें plural बनाते समय एस का प्रयोग कब करना है और ES का प्रयोग कब करना अब मैं आपको irregular nouns के singular और plural form के बारे में बताओंगा तो देखो regular nouns हम उसे कहते हैं जिसको हम singular से plural बना सकते हैं और singular से plural हम कैसे बनाते हैं एस या इस लगा कर अब हम यहाँ पर बात करेंगे irregular nouns के बारे में ठीक है और irregular nouns हम उसे कहते हैं जिसका singular अपना पहले से form बना होता है और plural भी पहले से बना होता है हम उसमें singular से plural बनाने के लिए हम कभी भी उसमें yes या yes नहीं लगाते हैं तो बात समझ में आ रही है, irregular nouns हम उसे कहते हैं जिसका singular और plural दोनों form अपना पहले से मौजूद होता है हम उसको कभी भी singular से plural के form में नहीं change करते हैं तो इसे हम कहते हैं irregular nouns तो irregular nouns ही आपके लिए सबसे ज़्यादा important है क्योंकि regular में तो आपको पता चल गया कि yes या yes लगाने से हमारा काम हो जाएगा लेकिन irregulars में आपको सभी noun के singular और plural form के बारे में आपको जानना पड़ेगा तभी आप question अगर आता है तो आप solve कर पाओगे तो देखो अभी हम सुरू करते है man से तो man हमारा क्या है singular है तो man का जो plural होगा उसमें हम s या es नहीं लगाएगा क्योंकि man जो singular है उसका plural का form भी पहले से मवजूद है तो man का plural क्या हुआ man और ये क्या woman है ठीक है बहुत सारे लोग इसको woman पढ़ते है वोमेन नहीं पढ़ना है it's a woman ठीक है तो woman हमारा क्या singular है और इसका plural क्या हो गया women it's not women इस वीमिन ठीक है तो यहाँ पर क्या हो रहा है जो a है वो e में change हो गया जब singular में a था तो plural में क्या हो गया e जो है वो e में change हो गया अब देखो child हमारा सिंगल ठीक है सिंगुलर और चाइल्ड का प्लूरल क्या हो गया चिल्ड्रेन टूथ का प्लूरल टीथ फूट का प्लूरल फीट आक्स का प्लूरल आक्सें माउस का प्लूरल माईस गूस का प्लूरल गीज और थैसिस का प्लूरल थैसिस ठीक है तो यहां पर एक चीज़ अगर हमें अंत में एस आई एस देखने को मिले तो यह बहुत ही सिंपल है अगर आपको एस आई एस देखने को मिलता है तो हम कुछ हम ज्यादा कुछ नहीं करते हैं यहां पर बेसिस है में तो जब आम इसका फिर्टाइब थेखेंगे तो आपको में स Architect क्या दिखाए दारा चेंज में बस यही कि जो है वो इंडिए चोका यानि को अ ten उन analysis में भी ओई condition है analysis हो गया poises में भी ओई condition है जो i था वो क्या हो गया e में change हो गया poises का मतलब क्या होता है maru homing यानि registan ठीक है वहीं देखा जाए criterion तो criterion हमारा क्या singular है और जब इसका plural होता है वो क्या होता है criteria तो दो को criteria word हमारा पहले से plural है तो क्या करेगा आपको paper में इसमें जान बुझकर ace लगा कर दिया जाएगा तो अगर हम criteria में ace लगा देते हैं तो गलत हो जाता है क्यों क्यों क्राइटेरिया word पहले से plural है और इसका singular form क्या होता है criterion होता है उसके बाद है stratum stratum का मतलब क्या होता है stratum का मतलब होता है layer जिसको हम हिंदी में कहते है परत ठीक है तो stratum का plural क्या हो जाएगा strata उसके बाद आगे alumnus ठीक है alumnus का मतलब होता है former graduate अगर आप इनवर्सिटी अगर आप किसी इनवर्सिटी से graduation कर चुके हो आप graduate हो मतलब former graduate हो पहले आप ने graduation complete कर लिया है तो उसी को हम क्या करते है उसी को हम करते है alumnus करते है ठीक है तो alumnus हमरा क्या singular है और इसका plural क्या हो जाएगा alumni हो जाएगा तो बात समझ में आ रही है तो इस तरह का जो irregular nouns है ठीक है एसा noun है जिसका दो-दो plural form होता है एक तो होता है clothes जिसमें हम S लगाते है और एक होता है clothes ठीक है जिसमें हम ES लगाते है और मैं आपको बता दू कि cloth के दोनों ही plural form सही है लेकिन दोनों का meaning बिलकुल different है जब हम cloth में cable S लगा करके हम उसको plural बनाते है तो इसका मतलब होता है unstitched unstitched का मतलब क्या होँआ बिना सिला हुआ कपड़ा ठीक है और जब हम cloth में जब हम ES लगा करके देखो cloth में जब हम ES लगा करके हम उसका plural form बनाते है तो उसका मतलब होता है stitched stitched का मतलब क्या होँआ लगता है ठीक है तो देखो यहां पर यहां पर हम इसको समझने के लिए कुछ sentence मैंने आपके लिए दिया है अब यहां पर आपको बताना है कि meaning के अनुसार कौन सा cloth इसमें सही है देखो पहला sentence हमारा क्या clothes are sold by the meter यानि कपड़े meter से बेचे जाते अब मुझे बताओ आप कौन सा option select करोगे option A या option B तो यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको option A को select करना होगा इसलिए क्योंकि कपड़े जो है meter से बिखते हैं तो हम कैसे कपड़ों को meter से बेचते हैं शिलाहुआ कपड़ा को मेटर से बेच थे हैं के बिना शिलाहुआ कपड़े को हम क्या करते हैं? गया विंद पूर से बेच थे हैं। तो इसलिए हमारा यहाँ पर यह सही है... आप देखो दूसरा sentence क्या है... वी व्य वाम क्लोथ्स इन था वींटर ठीक है... तो हम लोग देखो, winter season में क्या करते हैं, in the winter season, ठीक है, तो हम लोग winter season में क्या करते हैं, warm गरम कपड़े पहनते हैं, तो गरम कपड़े पहनते हैं, तो बीना सिलावा पहनते हैं, कि सिलावा पहनते हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बताओ, ये option A सही होगा, या option B सही होगा, बताओ, तो option B हमारा सही होगा, क्योंकि यहाँ पर uniform के बारे में बात हो रहा है, सिलावा कपड़ा के बारे में बात हो रहा है, ठीक है, तो आपको समझ मैं है, कि cloth के दो-दो form होते हैं, एक में हम cable S लगाते हैं, और एक में हम क्या करते हैं येस लगाते हैं और दोनों का meaning क्या होता है दोनों का meaning बिल्कुल different होता है चलिए अब मैं आपको compound noun के बारे बताता हूँ देखो हम compound noun किसे कहते हैं compound noun हम उस noun को कहते हैं जो दो या दो से अधिक word के combination से बनता है तो यहाँ पर हमने जो भी noun की example लिखे हैं ये सबी क्या ये सबी compound noun है कुछ compound noun hyphenated होते हैं मतलब उसके बीच में क्या होते हैं hyphen किस तरह से चीन होते हैं जैसे आप देख रहो brother-in-law, sister-in-law, mother-in-law step-mother, passer-by तो ये सब में क्या ये सब compound noun हैं तो यहाँ पर देखो compound noun के कुछ example है तो अब हम यहाँ पर सीखेंगे कि कैसे हम किसी compound noun को singular से plural में change करते हैं compound noun को singular से plural में change करने का क्या तरीका होता है क्या नियम होता है तो देखो अगर इस तरह के hyphenated compound noun आपको मिले तो उसमें हम जब उसका plural बनाते हैं तो जब हम उसमें s लगाते हैं तो हम उसके main word में s लगाते हैं यानि उस compound noun में जो main word होता है उसी में हम s या es लगाते हैं तो देखो यहाँ पर brother in law तो brother in law यहाँ पर हमारा तीन word है brother in और law अब मुझे बताओ कि ये तीनो वर्ड में जो हमारा main word है वो कौन सा है तो हमारा main word जो है वो brother है ठीक है अच्छा brother ही main word क्यों है क्योंकि in-law तो हम कहीं भी लगाते है हमारा change कौन होता है brother के जगा पर sister, फिर mother तो हमारा जो change हो रहा है वही हमारा main word है in-law थो हम सभी जगा लगाते है तो हमारा main word क्या है brother है, जब हम इसका plural बनाएंगे, तो देखो हमारा जो पहला लिखा हुआ है brother in-law, यह हमारा क्या singular है, और जब हम इसका प्लूरल क्या हो जाएगा brother in-law का plural हो जाएगा brother in-law घिक है, उसी परकार से step mother में हमारा main word है, وہ main word کون मदर है ठीक है, क्यो prawn हम change को, अगर हम इसे change करेंliers तो change कोन हो सकता है, केवल मदर हो सकता है यहान step mother के जगह पे step father हो सकता है तो हमारा main word किया mother है, तो हम यहाँ पर जब इसका plural बनाएंगे तो क्या हो जएगा step mothers है आप देखो अब मैं आपको कुछ ऐसे compound noun के बारेमें बताता on जिस में एक मैन या एक वोमेन रहेगा तुझ अधि Federation रहेगा तो जब किछ compound noun में चक्रण नाओन हो किसी compound में दो नाओन हो जिसमें से एक noun क्या हो man या woman हो तब वह ऐसे स्थिति में हम क्या करते हैं तब वह ऐसे स्थिति में हम दोनों को plural form में लिखते हैं हम man को भी plural लिखेंगे और woman को भी plural लिखेंगे और उसके साथ जो noun जुड़ा है उसको भी हम plural करेंगे यानि हम दोनों को plural करेंगे, तो यहाँ पर man doctor में देखो, man भी singular है, doctor भी singular है, लेकिन यह दोनों मिला करके एक noun का meaning दे रहे है, ठीक है, तो एक noun का meaning दे रहे है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जब हम इसे plural के form में change करेंगे, तो अब हम क्या करेंगे, दोनों को plural करेंगे, देखो, गलत हो जाएगा आपको क्या करना पड़ेगा दोनों जगा प्लूरल करना पड़ेगा तो हमारा जो मैन डॉक्टर का जो प्लूरल है वो क्या है वो मेन डॉक्टर्स है अब देखो वोमन टीचर तो वोमन टीचर के क्या हो जाएगा विमन टीचर्स हो जाएगा दोनों प्लू मैं आशा करता हूँ कि आज के वीडियो में आपका noun से related जो number है उसके सभी point आपके clear हो गया होगे हमने सीखा कि कैसे हम singular को plural बना सकते है regular nouns हम किसे कहते है irregular nouns हम किसे कहते है साथ ही साथ मैंने आपको ये बताया कि singular हम किसी noun को कब कहते है plural कब कहते है चेक है उसके बाद मैंने आपको कुछ S या Is लगाने के मैंने आपको कुछ नियम बताया जिसमें total 8 नियम थे कुछ exception भी उसमें सामिल था चाहिए साथी साथ मैंने आपको irregular plural के बारे में बताया irregular nouns के बारे में बताया irregular nouns हम ओसे noun को कहते हैं जिसका singular भी खुद का होता है, जिसका plural भी खुद का होता है, ठीक है, मैंने उसका भी list आपको बताया, और अंत में मैंने आपको compound noun के plural के बारे में बताया, ठीक है, तो ये था आज हमारा noun के number का chapter ठीक है, तो अगले वीडियो में हम सुरू करेंगे, noun का जो हमारा अगला दैर होगा, वो होगा क्या, या तो हम जेंडर पढ़ेंगे, या तो हम केस पढ़ेंगे, ठीक है, तो देखता हूँ कि मैं अगले वीडियो में मैं जेंडर स्टार्ट करूं, या पिर केस स्टार्ट करूं, तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मैं आसा करता हूँ कि आज के वी वीडियो में तब तक के लिए इट्स अ गूडबाई, टेक के